Honda Gold Wing bikes का बॉस, रोड का शहंशाह। 1833 सीसी इंजन, तीन किलो वजन, 126.4 पीएस एट 5500 आरपीएम और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाले इस सुपर बाइक को, जिसमें तमाम लग्जरी मुहैया कराई गई है, bikes का बॉस और रोड का शहंशाह नहीं तो और क्या कहेंगे। दाम में भी दूसरी bikes तो क्या, कई लग्जरी कारें और SUVs भी इसके आसपास नहीं फटकती। इस सुपर बाइक में है ऐसी ऐसी खूबियां जिनके बारे में पहले कल्पना करना तक भी मुश्किल था। दुनिया भर में इस रनिंग मशीन को इसकी ताकत के साथ साथ इसके कंफर्ट के लिए जाना जाता है और इसीलिए ये बन चुका है परफेक्ट touring icon, जो लंबी दूरी तय करने वाले राइडर्स की पहली पसंद के रूप में सामने आता दिख रहा है। 1975 में जीएल थाउजेंड मॉडल से कामयाबी का सफर शुरू करने वाले गोल्ड विंग को वक्त के साथ साथ हल्का, faster और ज्यादा पावरफुल बनाया गया है। सबसे पहले आपको इसके इंजन के बारे में बताते हैं, क्योंकि किसी भी मोटरसाइकिल का दिल उसके इंजन से ही धड़कता है। छह सिलेंडर का इसका इंजन नए बोर और स्ट्रोक के साथ 1833 सीसी का डिस्प्लेसमेंट पंच आउट करता है। इंजन हर सिलेंडर में चार वाल्व का इस्तेमाल करता है और design high performing Unicam at head design पर आधारित है। साथ ही ये एल्यूमिनियम सिलेंडर स्लीव्स और छोटा लेकिन स्टिफ क्रैंक से लैस है, जिसके परफॉर्मेंस को ज्यादा एंगेजिंग और स्पोर्टिंग बनाते हैं, जिसकी चाहत सभी बाइकर्स को होती है। फ्यूल टैंक की क्षमता 21.1 लीटर पेट्रोल की है और carburation system PGM FI electronic fuel injection द्वारा संचालित होता है। हालांकि पावरफुल होने की वजह से माइलेज ज्यादा नहीं है। 15 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज आप हासिल कर सकते हैं। साफ है, ये राइडिंग का लुत्फ उठाने वालों जुनूनी लोगों के लिए है। Honda Goldwing integrated starter generator system से लैस है और इसकी बैटरी की क्षमता 12 वोल्ट बाई 20 एएच की है। किक मारने की टेंशन नहीं, स्विच से स्टार्ट करें और निकल जाएं लॉन्ग ड्राइव पर। इसमें सात गियर हैं जो ऑटोमेटिक और मैनुअल किसी भी रूप में एडजस्ट किए जा सकते हैं। और आप हैरान रह जाएंगे ये जानकर कि फोर व्हीलर्स की तरह इसमें बैक गियर भी है, यानी वजन की वजह से इसे कहीं से निकालने या स्टैंड में लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और जब वजन की बात हुई है तो आपको बता दें कि इसका वजन बुलेट से करीब डबल है, तीन किलो, यानी शान से भी शानदार सवारी।
एल्यूमिनियम डाईकास्ट और ट्विन ट्यूब का इसका फ्रेम इसे काफी खूबसूरत और आकर्षक बनाता है। इसकी लंबाई 2575 mm, चौड़ाई 905 mm और ऊंचाई 1430 mm है। व्हील बेस एक हज़ार छह सौ पचानवे एम है और ज़रा सीट को देखिए, कितना रिलैक्सिंग और कंफर्टेबल दिखाई दे रही है। इसकी ऊंचाई 745 mm है। 130 mm का ग्राउंड क्लियरेंस इसे भारतीय सड़कों पर भी बिना किसी टेंशन के रफ्तार पकड़ने का मौका देता है। और जरा इसके टायर पर गौर फरमाएं, 130 बाई सत्तर आर अठारह एम बाई सी तिरसठ एच का अगला और 200 बाई पचपन आर सोलह एम बाई सी सतहत्तर एच का पिछला टायर इसे गजब का संतुलन प्रदान करते हैं। साथ ही electronically controlled combined ABS system इसके ब्रेक सिस्टम को सॉलिड बनाता है। स्पीड कितनी भी क्यों ना हो, ब्रेक मारने पर बाइक आउट ऑफ कंट्रोल या स्किड नहीं होती। ऑटो ब्रेक सिस्टम ऐसा है कि पहाड़ी इलाके से उतरते वक्त आप एक पॉइंट फिक्स कर दें और फिर आपको लगातार ब्रेक पर पैर रखे रहने की जरूरत नहीं होगी। ब्रेक खुद ब खुद स्पीड को कंट्रोल कर रहा होगा। BMW और मर्सिडीज जैसी गाड़ियों की तरह इसमें कई फीचर्स हैं, जिसमें ऑटो ब्रेक कंट्रोल के साथ साथ क्रूज कंट्रोल भी शामिल है। लॉन्ग ड्राइव पर जाने के दौरान लंबे समय तक एक्सेलरेटर दबाए रखने की जरूरत नहीं। क्रूज कंट्रोल मोड में डाल दीजिए और एक तय स्पीड पर बाइक दौड़ती रहेगी। और लॉन्ग ड्राइव पर म्यूजिक का साथ हो तो फिर कहना ही क्या। तो honda gold wing में म्यूजिक सिस्टम भी लगा है, जिसमें एफएम के गाने सुन सकते हैं या फिर यूएसबी पोर्ट के जरिए आप अपने मनचाहे गाने का लुत्फ उठा सकते हैं। साथ ही एप्पल फोन को पेयर करने का विकल्प भी इसमें मौजूद है। आगे और पीछे दो दो स्पीकर साउंड इफेक्ट को काफी प्रभावशाली बनाते हैं। बैकरेस्ट पिलियन राइडर को भी काफी आराम पहुंचाता है और लंबी दूरी का कोई असर नहीं दिखाई पड़ता। तो इन सब खूबियों की वजह से ही honda gold wing ने bikes की दुनिया में अपनी खास पहचान बना ली है और 27 लाख की इसकी शुरुआती कीमत भी भारत में सुपर बाइक लवर्स को इस स्पेशल मशीन को अपने कलेक्शन में शामिल करने से नहीं रोक पाती।